Hello everyone, I am Saakshi Agarwal and I welcome you all on Mehinti Bacche As you all know that, अपनी हिस्ट्री दी सीरीज चाल रही है 5 parts अल्रेडी डिसकस हो चुके हैं अज 6th part cover करांगे अज दी वीडियो बहुत जादा इंट्रस्टिंग है So, ते आननल सुनियों, ते इंपोर्टेंट भी बहुत हैं जिनने भी चानल नू सब्सक्राइब निकिता, सब्सक्राइब करो ते लेटेस्ट वीडियो दी नोटिफिकेशन देली डेल आइकन नू टैप करो ते एक होर दाल जिनननू लाग रहे हैं कि उनननो ए चैनल देखनाले वीडियोस देखनाल फाइदा हो रहा है तब वीडियो नूँ लाइक शरूर करो सो आज ता लेक्चर स्टार्ट करदे हैं बहुत इंप्रस्टिंग लेसन है आज ता ओके देखो आज ते लेक्चर च बेसिकली अपा की करांगे 1905 तो लेके 1947 तक दे जो वी इंपोरेंट इंसिडेंट्स है उननों पूरे टाइम लाइन दे विच डिसकस करांगे विद कोशन्स ओके एदे नल की है एक तदो नूँ पता लाग जुगा कि केडा इंसिडेंट कदो होया केडा पहला होया केडा बाच होया विकास तो उसी देख्या होगा कि पंजाब दे वी जड़े एक्जाम्स है पीपेसी देगरा पा गाल करिये ओदे विच टाइम लाइन बेसिस दे उपर कोशन्स भी आंदे हैं एक ताम इंसिडेंट्स पाड़े नॉलेच होनी चाही दिया है ते सेकेंड गल के ओ टाइम लाइन पता होनी चाही दिया की कीमे कीमें इंसिडेंट्स होई एक वरी में तो उनु पता लागजी केड़े कोशन्स आपड़ डिसकस करांगी जी मेंदे विच दिता है कि सब देशी ते बायका टेज़ेडा नो अडॉप्ट किता गया एस मेथड अफ स्ट्रगल फर्स्टाइम केडी मुव्मेंट दे दोरान सेकेंड ने सब देशी मुव्मेंट किते ते कदो हुई थर्ड अपने को लाएं इंडियन काउंसिल एक नो की बोल देया है ओकी ओतो बाद नेक्स्ट गदर पाटी बारे पढ़ांगे ओतो बाद नेक्स्ट अपने को लाएगा कोमा गाटा मारू देनाल रिलेटीड कोश्चन नेक्स्ट है गवर्मेंट अफ इंडिया हैं 1919 ओके सो थो उन्हों मैं मेन मेन कोश्चन दिखाते हैं अपने अपना अज दे लेक्चे नो करते हैं स्टार्ट सो जी मैं कितो नो पता है अपना अपना अलड़ी अगर आपा थोड़ा जा सोचिए जी में कि तो उन्हों पता है 1847 अपा डिसकस किता कि 1847 की हो ऐसी रिवोल्ट होया सी ना ठीक है ऐसी पौई मुटिनी वला देख्या ओ तो बात जड़े अंग्रेज सी ना थोड़े जे मतलब कंदेया ना थोड़े जे हो सोच समझ के स्टेप लाने उन्होंने स्टार्ट करते ठीक है उन्होंनों पहला उस तो पहला देखो 1905 दी बेंगॉल पार्टिशन नों समझेंदे लही अपा एक हो चीज डिसकस कर देया जिमें कि अपने पढ़या 1845 दे विच की हो ऐसी रिवोल्ट हो ऐसी तो बात अंग्रेज थोड़े केरफ जो कियरफुल होगे सी तो बाद ही फिर उन्होंने ऐसे स्टेप्स लेने स्टार्ट करते कि जेड़े इंडियन जाओना दी यूनिटी नूं कटाया जावे ठीक है तो उदेविच जेड़े मेजर स्टेप्स सी ओ एही सिगा कि बेंगॉल दी पार्टिशन कित्ती गई उन ब जी खेंगे कि तो आमें आवे इंडियन सा ड़ते पारी पैजन थेक है ता पहला यह इन्हों डिवाइड कार दो सो बेंगॉल ही ऐसा रिजन सी जित्ते सब तो पहला अंग्रेजा ने डिवाइड एंड रूल दी पॉलेसी अपनाई ठीक है कि टुकडे अच डिवाइड करो ते फिर रूल करो इन्हाने बेसिकली गी किता है बड़े शातिर सी इन्हाने बंगॉल नो डिवाइड के में किता बंगॉल तो ही इन्हाने एक एस्ट बंगॉल बनाता ते नाल ही एक असाम बनाता ओके एदे नल की होया जेड़े अलागलाग रिलीजिन दे लोग हैं उन्हानों सेपरेट करता फॉर एक्जामपल अगर आपा देख्या जावे कि इस्टन पार्ट दे विछ मेंली मुसलिम सी जेड़े वेस्टन पार्ट ची सी बंगॉल दे उथे मेंली हिंदूस रहन्दे सी सो एक तरह देनने इनना विछ ना अलागला कॉम्यूनिटी दो लोग का नो अलाग करके उनना विछ की किता अलाग करता डिवाइड करता ते उनना नो फिर उनना दे अकॉर्डिंग रूल किता ठीक है इसकी तांकि ये दोननों आपस चे मिक्स अपना होन ते साड़े किलाव कोई साजिश ना रचन ठीक है हुन जेड़ा बंगॉल्दी पार्टीशन होई वो करवाई किने एक रोयल प्रोक्लेमेशन किने डिक्लेर किता एदा नाम याद रखना है वो बंदेदा नाम हैगा लॉर्ड कुरुजौन ठीक है ते बंगॉल्दी पार्टीशन फाइनली कदो हुई 16 अक्टूबर 1905 ए डेट बहुत इंपोर्टेंट है याद रखनी है जोदो बंगॉल्दी पार्टीशन हुई उस्तो बाद ही की होया उस्तो बाद ही बहुत जादा एंटी नाशनल anti-partition movements start होगिया देश देवीच ठीक है anti-partition movements मतलब कि एदे खिलाफ बंगॉल दे खिलाफ बहुत जादा अवाज उतनी start होगि ठीक है याद जोद आपा INC सेशन्स किते सी होदे विच होदे आपने पढ़या कि इंडिया नैशनल कॉंगरेंस दे, 1905 देविच में दो सेशन्स दे गाल किती सी, तल्ला किता सी बनारस देविच, बनारस की किता सी, उनना ने क्या सी कैसी सब्देशी मुव्मेंट दा चनल सी कार्विच, बनारस इतन invites पाल के सी, बनारस की किता है, बनारस के सी युवमेंट दाननी है, पना नारस किता सी, led à गाल किता सी, ठीक है लोका ने भी किता जड़ी इंडियन चिज्जां सी जमें इंडियन कपड़े सी उन्हादा यूज करना स्टार्ट करता फोरण गोड्जा यूज करना बिल्कुल बांग करता ठीक है तो एक तरह आपकी देख रहे हैं कि जदो बेंगौल दी पार्टीशन किती ओधे खि बात काता ओके सो यह था हुई 1905 दी गाल ते 1905 दे विच आई एंसी दे दो हुई सेशन्स ओके हुँ नेक्स्ट आप पा गाल करने हैं देखो इस वक्त एक होर चेस हुई सी 1905 दे विच रबिंदनात्य अगोर अन्ना ने इस टाइम ते की किता एक कंपोजिशन दित्ती जिदा नाम की सी अमार सोनर बांगला ओके अमार सोनर बांगला जेडी की अग्य जाके बांगला देश दी नाशनल एंथम बनी याद रख रहे हैं कि कदो दित्ती सोनना ने जो दो पार्टीशन होई से बंगल दी उस टाइम ते ठीक है हुन अपा अग्यी गाल कर दे नेक्स्ट इवेंट दी पहला की होया 1905 पार्टीशन होगी बंगल दी और तो बार 1906 दी गाल करिये 1906 दे विच सब तो पहला की फॉर्मेशन होई मुस्लिम लीग दी फॉर्मेशन होई ठीक है 1906 दे विच मुस्लिम लीग दी फॉर्मेशन किते गई की दी लीडर्शिप दे अंदर ये भी पता होना चाहिए है कौन कौन ने सब तो पहला हैगा अगा खान सेकेंड नाम हैगा नवाब सली मुला किते दा नवाब से है धाका दा ओके एंड थर्ड चीज थर्ड है नवाब चीज नहीं सौरी नवाब मुसीन उल्मुल्क ठीक है ये तिन परसंज है इनना दा नाम याद रखना है इनना दी लीडर्शिप दे अंदर ही मुस्लिम लीग नू फॉर्म किता गया ते कदो फॉर्म किता गया 1906 दे विच ओके बनी सो हुन नेक्स चीज पाड़ देया देखो जड़ी मुस्लिम लीग सी उनना ने की क्या कैसी पार्टीशन ओफ बंगॉल मुता कर देया सपोर्ट ठीक है बट जड़ी यहाँ इन सी ने सब देशी मूव्मेंट दा एलान किता है उननों सी की कर देया अपोस ओके मतलब य देशी पार्टीशन ओफ बंगॉल दे ते अपोजीशन ने की दी किती सवदेशी मूव्मेंट दी इक ता एगाल याद रखने इनना बारे सेकेंड गाल हुने ने की क्या कि जड़ी मुस्लिम कॉम्यूनेटी है उननों स्पेशल सेफकार्ट प्रोवाइड किते जान ते उन ने डिमांड किती एवी याद रखने है और तो बाद फिर नेक्स्ट की होया 1906 दे विच एक होर चीज होई ओ मैं थो उन्हों आल्रेडी वैसे दास चुक्किया है 1906 दे विच ही कैलकटा सेशन दे अंदर आई-एन-सी दे डिमांड किती गई-कादी स्वराज दी very important ठीक है यह मैं दास चुक्किया है दुबारा दास रही है और तो बाद 1907 अगर थोन्हों याद होवे एक होर चीज होई सी सूरत सेशन दे अंदर की होया सी श्प्लिट होगया सी ठीक है ओदे विच दो ग्रूप्स बन गया सी ना moderates थे extremists यह याद रखने है बहुत important session है वाला हु हुँ देखो तुससी देखोंगे कि Muslim League ने की demand किती कि separate electorates दित्ते जान Muslims नूँ फिर 1909 दे विच ठीक है क्योंकि अंगर एच बड़े शाने सी इनननों ता मौका मिल गया कि हाँ वदिया होया कि at least एता सानों सपोर्ट का रहे ने इनननने की किता 1909 दे विच इननने एक Indian Council Act एला क्या है Indian Council Act 1909 बोल लो या फिर उनु बोल सागना तुसी मौरले मिन्टो सौरी reforms ओके एदे विच थुन में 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 गाल दाजनी है कि एननने एदे विच की केहा जेड़ा बाकी दी डीटेल है और तुसी खुद पढ़ोंगे ओके मौरले मिन्टो रिफॉर्म्स जेनने की किया कि एक तासी separate electorates देनने त्यार है Muslims दे लिए basically मौरले मिन्टो रिफॉर्म्स जेनाल इननने introduction कारती सी separate electorates दी Muslims दे लिए okay for Muslims याद रखने है तिस सेकिंड तुसी जेड़ी मौले मिन्टो रिफॉर्म्स दे गाल याद रखने है कि मौले मिन्टो रिफॉर्म्स दे विच्छी सब तो पहली वार Elections दे बारे जिकर किता गया Elections दे बारे गाल किती गई Elections दे बारे जिकर किता गया मौले मिन्टो रिफॉर्म्स दे लिए ते दे विच सेपरेट इलेक्टोरेट से गाल किती गई Muslims दे लिए हुन देखो जड़े रिफॉर्म्स आये सी 1909 दे जिनू मौले मिन्टो रिफॉर्म्स बोल दे है इदे विच खोर एक दे विच थो नो गल पताओ नहीं चाहिए दिया है वो की है वो नाम की है मौले मिन्टो ओके देखो ओ गल कि तुसी केदे बारे की याद रखने है कि जड़ा इथे मौले मिन्टो रिफॉर्म्स बोल दे ना इदे दोनो परसन बारे पुछलन दे है कि मौले मिंटो ऐ सेक्रेटरी कौन है ते वायसरा कौन है तो तुसी याद रखने है जो मौले है वो हैगा सेक्रेटरी ते जड़ा मिन्टो रिफॉर्म्स आगे फिर उस तो बाद 1911 दे विच की हुए दिल्ली दर्बार नू सजाया गया कि दे लई King George दे लई ठीक है दिल्ली दर्बार लग गया King George 5 दे लई ते एदे विच एक बहुत important decision लिता गया ओकी लिता गया कि partition of Bengal नू असी वापिस लाने है ओकी ते 1912 दे विच एक होर चीज होई ओकी सी जड़ी Capital C उनू ट्रांसफर किता गया Calcutta तो दिल्ली ठीक है उन Capital किनू बना दिता गया दिल्ली नू कदो बना ऐसी 1912 दे विच 1911 दे विच दिल्ली दर्बार्च ए फैंस ल लिता गया कि जड़ी Bengal दी partition है उनू annul किता जावे मतलब ओधी जड़ी Validity आउनू समापत किता जावे ओके सो ए चीज तुसी याद रखने है और नेक्स्ट इवेंट डिसकस करदे हैं देको 1913 दे विच उन की ओ रहा सी नाशनलिजम दी फिलिंग इंडिया विच ता हैगी सी बट इंडिया दे बहार भी सी ता 1913 दे विच की कि पंजाबी शिक पीजन्द ते एक्स ओलजर्स जिन्हें इस ये और कैंडिया दे विच रह रहा रूंदे हैं उननने मिल के ता हैं उननने मिल के एक पार्टी दी फॉर्मिशन किती 1913 दे विच ते ओ पार्टी दा नाम कीसी गदर पार्टी ठीक है उन्टेट ये पार्टी सी येदा नाम गदर पार्टी ही क्यों रख्या गया गदर बेसिकली कीसी गदर एक वीकली पिपर सी उधे नाम तो ही गदर पार्टी दा नाम गदर पार्टी रख्या गया एक कीसी एक वीकली पिपर कि आधे में में जिड़ी गदर पार्टी बनी इक होरे दे बारे पताहऊना चाहिए और एदे हेडकवाटर किते सी सेन्--- फ्रांसिस्को उके बहुत इंपॉटन्ट कोश्चन है कि गदर पार्टी दे हेडकवाटर किते सी दे सान्- लाला हर्दयाल इनना दा नाम बहुत इंपोर्टेंट है याद रखने है अंदा रंदे पिपर्च पंजाब दे लाला हर्दयाल ओतो बाद नेक्स नाम हैगा तारक नादास ओके थर्ड वन इस सोहन सिंग बखाना ठीके ए तिनना नो आपा बोल साकते हैं कि गदर पार्टी द इनना नो तो तुसी फाउंडर स्लिक्व हो लीडर नीव फाउंडर स्लिको करते हैं कश्छ नएकस्ट नब मना कुछ लीडर सीगाल करते हैं को इसी आभ़ी देना कॉण सी बाबबा गोर्मुंक्ः मिऌ क्यों बुलकिंघ नेक्स्ट कर्तार सेंग्जर नामकिन हो कौण सी ओके नेक्स्ट है सोहन सिंग बकना इनना तापा पाड़ी लिया ओतो बाद नेक्स्ट नाम है रहमत अलीशा पाई पर्मानंद ओके एंड लास्ट वन है मुहम्मद बरकतुला मुहम्मद बरकतुला ओके कौन कौन है बाबा गुर्मुक सिंग करतार सिंग सराबबा रहमत अलीशा पाई पर्मानंद एंड लास्ट वरिस मुहम्मद बरकतुला ये अधर लीडर्स है फाउंडर्स अगर पुच्छे जान लाला हर्दयाल तारकना दा सोहन सिंग बकना ठीक है ओतो नेक्स्ट हुन होर गाल कर देया है ये ता सी गदर पाटी दी फॉर्मिशन दे बारे हुन नेक्स्ट ही खोर इवेंट होया 1914 दे विच ठीक है ओकी सी काम्मा गाटा मारू इंसिडेंट देखो जेडा काम्मा गाटा मारू है ये बेसिकली नाम किस चीज दे है ये म है काम्मा गाटा मारू ओके ये बेसिकली नाम की दे है काम्मा गाटा मारू जेडा सी ओ एक जैपनीज स्टीम शिप सी ठीक है जैपनिस स्टीम शिप जेड़ा की सिखां ते मुसलिम्स नू पंजाब तो पंजाब तो कैनेडा लेके जा रहा सी ओके बट कैनेडा ते जड़ी कावमेंट है उनना ने अलाव नी किता है नूँ एंटर करन दे ले कैनेडा तो वापिस मोड देता गया इंडिया तरफ पर जोदो है कैलकटा पॉंच दे जोदो यह जड़ा शिप सी हो कैलकटा पॉंच दे ता लोका ते बहुत जादा ब्रिटिश कावमेंट ब्रिटिश एटे सोलजर्स है ओ लोका ते फाइरिंग करना स्टार्ट कार जन दे ते बहुत सारी लोग मारे जन दे ठीक है यह की बोल दे है कॉमा गाटा मारू इंसिडेंट ते कॉमा गाटा मारू नाम के दे एक जैपनिस टीम शिप दा ओके सो नेक्स्ट हुन पढ़ दे है 1916 चागे उन अपा ठीक है 1916 दे विच एक बहुत ही इंपोर्टेंट चीज होई ओकी सी होम रूल मॉव्मेंट ओके जड़ी होम रूल मॉव्मेंट सी सब तो पहला ता यह पताओना चाहिए कि यहनू स्टार्ट किने किता यहनू स्टार्ट किता सी बाल गंगा धर तिलग जी ने ठीके उन्ना ने नू कित्थे स्टार्ट किता सी ये भी पता होना चाहिएद है पूना देविच पूना ज बाल गंगा धर तिलग जी ने ये मूवमेंट नू स्टार्ट किता ओकी उतो बाद एक होर नाम इंपॉर्टेंट है होम रूल मूवमेंट दे नाल ओ हैगा एनी बिसंद ने जीड़ी ये मूवमेंट सी होम रूल मूवमेंट उन्नो कित्थे स्टार्ट किता सी मदरास देखोल अपने को लिक जगह है अधियार अधियार उत्थो एनी बिसंद में ये जीड़ी मूवमेंट उन्नो स्टार्ट किता त्यानी बिसंद साथ ही खोर जाने ने दित्ता से कई वार ओदे उपर भी कोश्चन पुछलन दे हैं सो ओ भी पता होना चाहिए उन्ना दा नाम हैगा एस सुप्रा मन्या अईयर में तो ने अब पता होना चाहिए है कि जड़ी होम रूल मूवमेंट है उन्नो स्टार्ट की ने किता सी बाल गंगा दर दिलग जी ने किते किता सी पूने दे विच और तो बाद एनी बिसंद मद्रास दे विच किता फिर फुर्दर होर प्लेसिस ते है फैल दी गया इसी इंपॉर्टेंट है है हुम होम रूल मूवमेंट दा मतलब की हो या यह दो अबजेक्टिव की से अगर आप देख्या जाए होम रूल मतलब की सि खुद रूल करांगे ठीक है सानुकि से ब्रीटिश कवर्मेंट दी जुरत नहीं है कि जो साइड दे रूल करें सो होम रूल मूवमेंट दा ज़िटा अबजेक्टिव सी हो की से सेल्फ गववमेंट ठीक है किसा अनुकि से ब्रीटिश कवर्मेंट दे जुरत नहीं है से खुद इनने एफिशेंट है कि असी अपनी कवर्मेंट खुद क्रियेट कर सागदे हैं ते एक खोरगा लियाद र लिख लो, स्वराज is my birthright and I shall have it. ओके याद रखने हैं, पुछलन दे हैं कि यह जड़ा slogan है, किनना ने दिता, बाल गंगा दर, तिलग जो ने दिता, ते केडी मुवमेंट दे दो रहां दिता, होम रूल मुवमेंट, ठेक है, नाम तो ही बता लावें, स्लोगन तो सौरी, किस वर राज, कि अपने आपते खुद राज करना, ओ मेरा एक बर्थ तो अधिकार है, ते मिन्नों अधिकार है, ओके, सो यह गया स्लोगन, हुन अपने नेक्स्ट काल कर दे हैं, एक होर इंसिडेंट होया, 1916 दे विच, ठेक है, ओसी गा लखनाव पैक्ट, ठेक है, अपर पढ़ा है सिचोद इंडिया नैशनल कॉंगरेंस दे काल किती सी, लखनाव सेशन दे बारे, ओ तो बाद ही बेसिकली लखनाव पैक्ट साइन किता गया, ओ दे विच में थो उन्हों दस्या सी कि लखनाव सेशन दे विच बेसिकली की होया सी, इंडिया नैशनल कॉंगरेंस दे मुस्लिम लीग जड़ी है कि सी, ओ युनाइट होगे सी, ठेक है, युनाइट होये क्यों, परना ता ये देख दे हैं, देखो, ब्रिटिशर्स ते टर्की दे विच वार चाल रहा सी, ठेक है, जीड़ी टर्की हो एक मुस्लिम कंट्री है, तर्की ते ब्रिटिशर्स दे विच चाल रहा सी वार, ता ओधी वजात हो, जीड़ी मुस्लिम सी, उनना दे मन दे विच भी ब्रिटिश अर्ज दे प्रती नफरत पैदा होनी स्टार्ट होगी ता उसे कारण जेडे मुसलिम सी उनना ने सोचा मुसलिम लीग ने सोचा कि आसी इंडिया नाशनल कॉंगरांस दा साथ दमांगे ठेक है तुझ ऩर्णाने लखनो पैक्ट दे विच बेसिकली की क्या इननने ब्रिटिश कम्मेंट और डिमांड किती गी डोमीनियन स्टेटस दित्टा जावे कंट्री नुग डोमीनियन स्टेटस ठेक है basically तुसे यह याद रखने है कि लखनोग पैक देविच एक ता इंडिया नैशनल कॉंग्रेस ते मुस्लिम लीग आपस जॉइन्ट होगे सी ते उनना ने की डिमांड किती डॉमिनियन स्टेटस दी for country, for the country ठेक है इंडिया दे लही उनना ने डॉमिनियन स्टेटस दी डिमांड किती से यह याद रखने है ओ तो बाद, next एक होर चीज होई, उनने ना ने ब्रिटिश ने देख्या कि फेर यूनेटी होन लग गी है था, ठेक है यह ता गलत काम हो रहा है, फेर 1917 दे विच एक अगस्थ डेकलेरेशन आई, बेसिकली देखो, एकस्थ डेकलेरेशन चीज होया, ब्रिटिश ने केहा कि क्योंकि असी रिस्पॉंसिबल गॉव्मेंट है, असी यह एलान कर दे हैं कि इंडियन्स दी एसोसियेशन, मैं लिख रही हैं, इंडियन्स दी एसोसियेशन, जेडि है कि है, उनों वदाया जाओगा, की देविच, एड्मिन्स्ट्रेशन दी हर ब्रांच देविच, क्योंकि इसी रिस्पॉंसिबल गॉव्मेंट है, तासी इंडियन्स दी एसोसियेशन, किते इंक्रीज कर रहे हैं, हर एक ब्रांच, एवरी ब्रांच एड्मिन्स्ट्रेशन, ओके याद रखने हैं, इसी एगस्थ डेकलरेशन, ठीक है, ओ तो बाद, फिर नाइन्टीन, नाइन्टीन देविच, एक होर एक्ट आया, जिनों एक्ट ओफ, नाइन्टीन, नाइन्टीन भी बोल देया है, या फिर ओधा एक होर नाम है, उनोंकी Montague, Clamsford, Reform, ओके, हुने दे विच भी Montague की है, Secretary, ते Clamsford की है, Vice-Roy, ओके, उस ताइम, Vice-Roy सी, Clamsford, जदो Montague, Clamsford, Reforms आई, ओके, याद रखना है, ते किदो पर B.S.C., A.B.S.C., बेसिकली, अगस्थ डेकलरेशन दे उपर, ओके, सो आज देले इनना ही डिसकस कारदे है, हुना पर डिसकस कारदे है, कोश्चन्स नूँ, 1919 तक आप मेन इवेंट्स पड़े, हुन कोश्चन्स देख देया, देखो, दो, सब्देशी एंड बाइकट, वर अडॉप्ट इस मेथर्ड़्स आफ स्ट्रॉगल, फॉर दे फर्स ताइम, दूरिंग किदे बिच किताएं में तो उन्हों दास चुकी है, अंसर इस, agitation against partition of Bengal, नेक्स्ट किया है, सब्देशी मुव्मेंट किथे स्टार्ट होई, ते कदो, जोदो partition of Bengal होई सी होधा है, इसी सब्देशी मुव्मेंट, तो 1905, Bengal तो स्टार्ट होई, नेक्स्ट कोश्चन, अपने कुल हैगा, वट इस दा इंडियन काउंसिल आक्ट 1909 नू, की बोले आजन्दे केड़े, नाम तो फेमस है, एवी मैं तो नो दास चुकी हैं, वी, तेट इस, मॉरले मिंटो रिफॉर्म्स अक्ट, ओकी, नेक्स्ट अपने कोल है, नेक्स्ट है, फाउंट की ने किती गदर पार्टी, एवी मैं तो नो दास चुकी हैं, लाला हर्दयाल, 1913 दे बिच फॉर्म किता गया से नू, ओ तो बाद, कोमा गाटा मारू जेड़ा है, ओ की है, की इस ता नाम है, की चीज है, तो यह एक तरिके दा नेवल शिप है, जिन्नो की कैनेड़ा दी वोइच दे पिज जा गया सी, ओकी, next, what was the Government of India Act 1919 based on, जेड़ा Government of India Act 1919 से ओ की दे उपर based सी, ठेक है, ओ based सी गा B, that is Montague Clemsford Reform से उपर, ओ तो बाद, next question है, ते लास्ट कोशन आज दा, Government of India Act 1919 was enacted, कि जड़ा Government of India Act 1919 है, उन्हों enact किता गया, केड़ी चीज नो implement करन दे लई, केड़ी चीज नो implement करन दे लई, answer is D, that is Montague Clemsford Reforms नो implement करन दे लई ही, Government of India Act 1919 आया, ते तो उसी यह Act बारे जादा details जरूर पढ़ियो, So, आज ते ले इननाई, आज आपा 1919 ताक Montague Clemsford Reforms ताक सारा कुछ डिसकर्स किता, अग यह दिया चीज जा, next lecture च डिसकर्स करांगे, अच्छे तरिक्ये ना लेनू समझो, So, मिल दे आ नेक्स वीडियो दे विच, thank you so much.